नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी झा। Bihar Police, जरा गौर से इस खबर को देखिए। bihar में कई ऐसे पुलिसकर्मी हैं जो आम लोगों को परेशान करते हुए नजर आते हैं। ऐसे ही पुलिसकर्मियों के लिए अब Patna High Court ने हिदायत दे दी है। उन्होंने टिप्पणी करते हुए जो ऐसे पुलिसकर्मी हैं जो आम जनता को परेशान करते हैं, ऐसे पुलिसकर्मियों पर बड़ी टिप्पणी कर दी है। क्या है पूरी खबर, आइए आपको बताएंगे इस वीडियो में। में जब वर्दी छोड़ेगी साथ तब आएगा समझ में। Patna High Court की ये टिप्पणी अपने आप में बहुत कुछ कहती है। अदालत ने ये टिप्पणी एक गुमशुदा बच्चे के केस में की है, जिसे पुलिस पांच साल में भी ढूंढ नहीं पाई। उल्टे कमियां छिपाने के लिए केस Patna High Court में जाते ही तेजी से एक एसआईटी बना दी गई। अदालत ने इसको लेकर bihar के डीजीपी को एसओपी जारी करने का हुक्म दिया है। दरअसल bihar में एक बच्चा पांच साल से गायब है। ये बच्चा patna में साल 2018 से लापता है। उसे पुलिस अब तक नहीं ढूंढ पाई है। पुलिस की नाकामी से परेशान और गमजदा पिता Patna High Court की शरण में पहुंच गए। इसके बाद हाईकोर्ट ने bihar के डीजीपी को एसओपी जारी करने का आदेश दे दिया है। बता दें, न्यायाधीश राजीव रंजन प्रसाद की सिंगल बेंच ने अगवा बच्चे के पिता विनय कुमार की याचिका पर सुनवाई की है। इसी के बाद bihar के डीजीपी को एसओपी जारी करने का आदेश दिया है। अदालत ने कहा है कि 2018 में बच्चा लापता हो गया और पुलिस उसे अब तक नहीं ढूंढ पाई है। ये इसलिए किया गया कि इससे इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर की कमियों को छुपाया जा सके। अदालत ने कहा कि इससे पहले डीएसपी ने अदालत को इस बात का भरोसा दिलाया था कि वो इस केस को गंभीरता और ईमानदारी के साथ लेंगे और गायब बच्चे को ढूंढने के साथ अपराधी को पकड़ने की भी जल्द से जल्द कोशिश करेंगे, लेकिन अब तक लड़के का कुछ पता नहीं चला है। हाईकोर्ट ने patna पुलिस के इस रवैये पर टिप्पणी की। अदालत ने कहा कि जब पुलिस वाले रिटायर हो जाते हैं और उनके साथ इस तरह का कुछ होता है तो उन्हें जरूर याद आता होगा कि एक वक्त पीड़ित परिवार कैसे उनके सामने गिड़गिड़ाया था। साठ साल की उम्र में जब ऐसे पुलिस वाले रिटायर हो जाएंगे तो वर्दी साथ नहीं रहेगी। Patna High Court ने गुमशुदगी के इस मामले में सीबीआई को भी पार्टी बनाने का आदेश दिया है, जिससे सीबीआई पुलिस अफसरों के काम की जांच कर सके। बताया जा रहा है कि अदालत ने कहा कि ज्यादा समय गुजर जाने पर केस में सबूत का मिलना मुश्किल हो जाता है। ऐसे में गायब बच्चों को बरामद करना आसान नहीं रह जाता। ये पूरा केस पटेल नगर के देव पब्लिक स्कूल में पढ़ने वाले दसवीं के छात्र से जुड़ा है। बता दें कि वो 2018 में रोज की तरह स्कूल गया था और फिर वहां से गायब हो गया। इससे जुड़ा मामला शास्त्री नगर थाने में दर्ज कराया गया।
वहीं कोर्ट में मौजूद सरकारी वकील ने कहा कि पुलिस अफसरों का बचाव किया और कहा कि पुलिस केस की शुरुआत से ही कार्रवाई कर रही। तो देखिए, Patna High Court ने Bihar Police पर बड़ा बयान दिया है और एक तरह से कह ले तो बड़ी हिदायत दे दी है उन अफसरों के लिए जो आम जनता को परेशान करते हैं। उन्होंने कहा है कि जब वर्दी इनका ऐसे पुलिसकर्मियों का साथ छोड़ेगी तब इन्हें समझ में आएगा। आपके इस वीडियो पर क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहें News4Nation.